जिला इस्पताल में तैनात फार्मसिस्टों ने इपसेफ के आवाहन पर कॉलिंग अटेंशन अभियान के दित्ती चरण में मंगलवार को उत्तर प्रदेश के करमचारी सक्षक सायुक्त मोर्चा और राज करमचारी सायुक्त परिशत के बेनर तले स्वास्त करमचालियों ने महमंत्री डीके सिंग ने बताया कि कोवीड-19 जैसी बैसिक महमारी से निपटने के लिए हम सभी स्वास्त करमी पूरी निस्ठा से अपने दायतों का निर्वहन कर रहे हैं ऐसे में सरकार हमारी वेतन भत्ते में कटौती करके हमारे मनुवल को धराशाई कर रही है इस संबन में गोरेकपु नियूस से बात करते जिला महमंत्री डीके सिंग ने कहा सर मैं डीके सिंग चीफ फार्मसिस जिलास्टाल गोरखपुर में हूँ और मैं डिपलोमा फार्मसिस टेशन का जन्पत मंत्री भी हूँ राज कर्मचारी संजुक परिशत का भी जन्पत मंत्री हूँ और सारे कर्मचारी जन्पत के इसलिए दुखी है कि हम सभी लोग मिलकर इस महमारी में काफी सिद्दत के साथ और तनमेता के साथ मरीजों की या आम जन्वानस की सेवा कर रहे हैं सरकार की जो मंसा है उसके साथ हम लोग काम कर रहे हैं उसके बाद भी हम लोग का डीए को फरीज कर दिया गया तीन डीए को इसको जन्वारी 21 तक के डीए को फरीज कर दिया गया इसे कर्मचारीों में काफी आक्रोश है उत्तरप्रदेश सरकार ने जो 6 भत्ते थे हमारे करमचारीों के उसको समाप्त करने का काम किया है जहां इस माहमारी के समय में करमचारीों का और भुष्टप करना चीए इनके मनोबल को वहां सरकार करमचारीों के मनोबल को डाउन करने का काम कर रही है इस lockdown के period में हम लोग social distancing का पालन करते हुए आज काला फीता बात कर विरोड़ प्रतर्शन कर रहे हैं और lockdown के बाद हम लोग एक बड़े आंदोलन पर हम लोगों का एडिये और ये भत्ते जो कटे हैं ये बहाल नहीं हुए तो हम लोग पूरे राज कमचारी संदुक परिशत के बैनरतले एक बड़े आंदोलन पर जाएंगे इस लागड़ाओं के बारे